So hello everyone, forum MKS में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको बताने वाला हूं AIIMS जैसा मेडिकल कॉलेज जहां पर आप निःशुल्क यानी कि फ्री में BSc NURSING कोर्स कर सकते हो। और यहां पर सबसे बड़ी बात है कि ट्रेनिंग के दौरान आपको कोई भी फीस पे नहीं करना पड़ता। यहां तक कि यहां पर रहना, खाना, पीना सब कुछ फ्री होता है। हॉस्टल की सुविधा यहां पर निःशुल्क AIIMS की तरह रहती है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें एग्जाम पैटर्न की, तो सेम आपका AIIMS के जैसा यहाँ पर एग्जाम पैटर्न रहने वाला है। योग्यता की बात करें तो सेम आपका AIIMS के जैसा यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया योग्यता यहाँ पर रहने वाली है। और यहाँ पर सिलेक्शन का प्रोसीजर भी सेम AIIMS की तरह ही रहने वाला है। इसके अलावा एज लिमिट भी आपका AIIMS की तरह यहाँ पर रहने वाला है। तो बेहद खुशी की बात है कि इंडिया में एक तो आपका AIIMS है जहाँ पर आप निःशुल्क BSc NURSING कोर्स कर सकते हो, राइट। इसके अलावा एक और नर्सिंग कॉलेज, मेडिकल कॉलेज हमने खोज लिया है जहां पर आप निःशुल्क AIIMS की तरह BSc NURSING कोर्स कर सकते हो। देखो, काफ़ी रिसर्च करनी पड़ती है आपके लिए, तब जाके ऐसे कॉलेज हमको मिल पाते हैं, ठीक है। और ऐसे कॉलेज तो हम बहुत सारे लेके आएंगे, सब्सक्राइब कर रखा होगा तो। तो चलिए देख लेते हैं ये मेडिकल कॉलेज कौन सा है जहां पर आप AIIMS की तरह निःशुल्क फ्री में BSc NURSING कोर्स कर सकते हैं। ये है आपका पीजीआई चंडीगढ़। जी हाँ, बिल्कुल आपने सही सुना। एक तो होता है आपका पीजीआई रोहतक और एक है आपका पीजीआई चंडीगढ़। तो इस वीडियो में फिलहाल हम पीजीआई चंडीगढ़ के बारे में चर्चा करेंगे। यहाँ पर पूरा क्राइटेरिया AIIMS की तरह रहने वाला है। और सबसे बड़ी बात है कि यहाँ पर आपको कोई भी फीस नहीं देना है, ना तो हॉस्टल का देना है, ना ही आपको ट्यूशन फीस देना है, कोई भी फीस नहीं देना। इसके अलावा आपको उल्टा गवर्नमेंट स्टाइपेंड देगी ट्रेनिंग के दौरान। और इससे भी बड़ी खुशी की बात है कि जब आपका कोर्स कंप्लीट हो जाएगा तो डायरेक्ट आपको सरकारी नौकरी यहाँ पर मिलेगी। क्लियर? तो चलिए सबसे पहले यहाँ पर इसका एग्जाम पैटर्न देख लेते हैं पीजीआई चंडीगढ़ का। तो जैसा कि स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे, इसका एग्जाम का पैटर्न कुछ इस प्रकार से रहता है, क्योंकि आपको फॉर्म भरने के बाद यहाँ पे एग्जाम देना होता है। तो यहाँ पर एग्जाम का पैटर्न रहेगा, केमिस्ट्री में 25 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, फिजिक्स में 25 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, बायोलॉजी में 25 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, इंग्लिश में 15 क्वेश्चन यानी कि 15 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, जीके करंट अफेयर से 10 क्वेश्चन यहाँ पर आपसे पूछे जाएंगे। टोटल जो नंबर ऑफ क्वेश्चन रहेंगे 100 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। टोटल जो नंबर रहेगा ना यहाँ पर 100 का आपका पेपर रहेगा। तो सेम AIIMS का भी कुछ इसी प्रकार से है। और ये सिंपल क्वेश्चन रहते हैं, बहुत ही एमसीक्यूज टाइप। प्रिपरेशन तो हम भी करवा देंगे इसकी, तो प्रिपरेशन को लेके, तैयारी को लेके तो आपको बिल्कुल चिंता यहाँ पर नहीं करनी, क्योंकि नोट्स हमने अवेलेबल करवा रखे हैं। जिनको नोट्स लेना है वो इन नंबरों पे what's app कर देना। और भी चलो यहाँ पर देख लेते हैं, काफ़ी सारे प्रिय विद्यार्थियों के हमारे पास कमेंट आ रहे थे, सर इसका एग्जाम का पैटर्न क्या रहता है। तो चलिए मैं आपको एग्जाम का पैटर्न भी दिखा देता हूँ। बहुत ही सिंपल है।
क्योंकि बहुत ज़्यादा विद्यार्थी यहाँ पर डरे हुए हैं कि सर यहाँ पर सब कुछ फ्री है तो एग्जाम का पैटर्न तो बहुत टफ होगा, बहुत हार्ड होगा। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर आप थोड़ा सा पढ़ाई कर लोगे तो सब कुछ आसान हो जाएगा। और देखो हम भी तो आपकी इसमें हेल्प कर रहे हैं ना, तो डरना बिल्कुल भी नहीं है। तो चलो मैं आपको एग्जाम का पैटर्न यहाँ पर दिखा देता हूँ कि एग्जाम का पैटर्न किस प्रकार का रहता है। तो जैसा कि स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पर आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट लिया जाता है, सीबीटी ऑनलाइन, क्लियर। और यहाँ पर जो एग्जाम का ड्यूरेशन रहता है, जो अवधि रहता है ना, वो यहाँ पर एक घंटा और तीस मिनट यानी कि नब्बे मिनट का पेपर आपका रहता है। नब्बे मिनट में आपको वन हंड्रेड यानी कि सौ क्वेश्चन आपको हल करने होते हैं। और इसके अलावा नंबर ऑफ शिफ्ट की बात करें तो एक शिफ्ट में आपका एग्जाम हो जाता है। और यहाँ पर जो टाइमिंग रहता है, अधिकतर तो देखो मॉर्निंग का टाइम रहता है। अगर इस साल कोई इशू हुआ तो टाइमिंग में चेंज हो सकता है, ठीक है, लेकिन टाइमिंग आपको उतना ही मिलेगा, नब्बे मिनट का ही टाइम आपको मिलेगा, क्लियर। तो ये बात आपको ध्यान में रखना है। आगे यहाँ पर अगर हम बात करें कि पेपर का लैंग्वेज क्या रहता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहे थे सर हिंदी में रहता है, इंग्लिश में रहता है, दोनों में रहता है, तो क्लियर हो जाएगा। मैं आपको बता दूं इंग्लिश में रहता है, डरना बिल्कुल भी नहीं है। काफ़ी सारे विद्यार्थी इंग्लिश का नाम सुनते डर जाते हैं, अधिकतर हिंदी मीडियम वाले, डरने वाली बात ही नहीं है। पेपर में क्वेश्चन आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। अधिकतर हिंदी मीडियम वाले टॉप करते हैं, क्योंकि यहाँ पर हमारे साथ भी उस टाइम पे थे, तब इंग्लिश मीडियम में चलता था पूरा, लेकिन क्वेश्चन हमको समझ में आ जाता था कि ये क्या बोल रहा है, और चार ऑप्शन दे रखे होते टिक उसमें करना होता है, तो वो बेसिकली हम कर देते, क्योंकि लैंग्वेज हमको समझ में आ जाती है, इतना टफ नहीं होता जितना आप समझ रहे हो, ठीक है। तो इंग्लिश में पेपर होगा, डरना बिल्कुल भी नहीं है। नोट्स मैं अवेलेबल करवा दूंगा, मैंने आपसे प्रॉमिस कर रखा है, और ये हेल्पलाइन है अगर आपको नोट्स लेना है तो। आगे यहाँ पर बात करें क्वेश्चन का टाइप, तो ऑब्जेक्टिव टाइप यहाँ पर एमसीक्यूज रहेगा, एमसीक्यूज टाइप 100 क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछे जाएंगे। तो कुछ इस प्रकार से आपका यहाँ पर पीजीआई चंडीगढ़ में एग्जाम का पैटर्न रहता है। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं कि आपका एग्जाम का सेंटर कहाँ कहाँ पे रहता है, एग्जाम का सेंटर आपको कहाँ कहाँ पर मिल सकता है। तो जैसा कि स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पर 14 यानी कि 14 एग्जाम सेंटर आपके इंडिया में रहते हैं। अंबाला हरियाणा में, और अमृतसर पंजाब, बठिंडा पंजाब, बिलासपुर और चंडीगढ़, दिल्ली, इसके बाद आपका फाजिल्का पंजाब और हमीरपुर और जलंधर और कंगरा और यहाँ पर पानीपत, पटियाला, रोहतक, शिमला।
इन शहरों में आपका एग्जाम सेंटर रहता है पीजीआई चंडीगढ़ का। और भी यहाँ पर चलो इंस्ट्रक्शंस देख लेते हैं। जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, आपका जो एप्लीकेशन फीस है यहाँ पर कैटेगरी वाइज अलग अलग रहता है। अगर हम एस सी और एस टी वालों की बात करें तो यहाँ पर बारह सौ रुपये आपका फॉर्म का फीस रहता है। अगर यहाँ पर हम जनरल ओबीसी की बात करें तो यहाँ पर पंद्रह सौ रुपये आपका फॉर्म का फीस रहता है। फॉर्म आपका ऑनलाइन यहाँ पर फिलअप किया जाता है। ऑनलाइन इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ से आपको फॉर्म फिलअप करना होता है और वहीं से आपको फॉर्म का फीस का पेमेंट करना होता है। इसके लिए जो बेसिक डॉक्यूमेंट्स की नीड है वो आपका दसवीं का मार्कशीट यहाँ पर चाहिए। इसके अलावा बारहवीं का एडमिट कार्ड या फिर बारहवीं का मार्कशीट है तो वो भी आप यूज़ कर सकते हो। इसके अलावा आधार कार्ड, पासपोर्ट साइज का photo, domicile certificate, caste certificate, ये बेसिक डॉक्यूमेंट्स की नीड यहाँ पर रहती है। पासपोर्ट साइज का फोटो अगर ये आपके पास है तो ये फॉर्म आप भर सकते हो। यहाँ पर बात आती है कि सर इसका फॉर्म कौन-कौन भर सकता है, तो यहाँ पर देखो अगर आपके ट्वेल्थ में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और इंग्लिश सब्जेक्ट है तो ये फॉर्म आप भर सकते हो। इसी के साथ आपका जो एज है, जो आयु है, जो उम्र है, यहाँ पर होना चाहिए दिसंबर 2024 तक आपका 17 साल कंप्लीट होना चाहिए, तो ये फॉर्म आप बेशक भर सकते हो। चलिए अब यहाँ पर बात कर लेते हैं ट्यूशन फीस की कि यहाँ पर ट्यूशन फीस आपका क्या रहता है। जैसा कि यहाँ पर मेंशन किया हुआ है ट्यूशन फीस यहाँ पर 250 और इसके लिए लाइब्रेरी फीस देना होता है 30 और इसके बाद गेम्स फीस 15 और इसके बाद सिक्योरिटी मनी आपको देना होता है 5000, बट ये रिफंडेबल है। देखो यहाँ पर साफ साफ मेंशन है, रिफंड आपको कर दिया जाता है। माइग्रेशन फीस यहाँ पर 100 और इसके अलावा यहाँ पर देखो हॉस्टल चार्जर, तो हॉस्टल चार्जर भी इसमें ज़्यादा है नहीं, ये सब रिफंडेबल है, यानी कि आपको रिफंड कर दिए जाएंगे। साफ साफ यहाँ पर मेंशन किया हुआ है, तो बिल्कुल इसको निःशुल्क आप समझ सकते हो, फ्री में आप समझ सकते हो। तो स्टाइफंड इसमें आपको 500 पर मंथ यहाँ पर मिलता है पीजीआई में, साफ साफ यहाँ पर क्लियरली मेंशन है पर मंथ। ये देखिए, ये ऑफिशियली अपडेट इन्होंने मेंशन यहाँ पर किया हुआ है। तो जैसा कि मेरे प्रिय विद्यार्थियों आपने देखा कि यहाँ पर सब कुछ फ्री है और जो भी पेमेंट आपको देना होता है गवर्नमेंट उसको वापस रिफंड कर देती है, तो आपका तो पूरा मामला फ्री का हो गया। तो यहाँ पर कोई भी पेमेंट को लेके इश्यू वाली बात है नहीं। आर्थिक स्थिति कमज़ोर है, अगर आप गरीब परिवार से बिलोंग करते हो तो आपके लिए तो सुनहरा अवसर है। और जैसा कि आपने देखा होगा AIIMS में भी बिल्कुल फ्री है, तो AIIMS के जैसा है आप इसको समझ सकते हो पीजीआई चंडीगढ़ को।
और यहाँ पर फॉर्म आपके अगले महीने आने वाले हैं, तो आप इसके लिए तैयार रहना। बाकी तैयारी की रही बात, तो तैयारी हमने स्टार्ट करवा रखी है। जो एप्लीकेशन है हमारा MKS academy, वहाँ से भी आप तैयारी कर सकते हो। अगर आपको केवल नोट्स लेना है तो नोट्स हम आपको प्रोवाइड करवा देंगे, हमारे द्वारा हैंड रिटन नोट्स आपको मिल जाएंगे। फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, जी के सबके नोट्स हम आपको अवेलेबल करवा देंगे। तो आप अगर चाहते हो, अगर आपके अंदर जुनून है तो अभी से निर्णय ले लो आप कि हमको तैयारी करना है इसके लिए। और तैयारी तो देखो सभी की सेम ही है, चाहे आप किसी की भी करो, सिलेबस सबका सेम होता है। AIIMS की करो तब भी लगभग वही है, पीजीआई चंडीगढ़ का भी लगभग वही है, इसके अलावा आपके राजस्थान का, यूपी का, एमपी का, सब जगह सेम होता है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी। तो हमारे नोट्स आपके हर स्टेट में, हर मेडिकल कॉलेज में काम आएंगे। तो इन नंबरों पे व्हाट्सअप करके आप नोट्स ले सकते हो। बाकी पीजीआई चंडीगढ़ के बारे में कुछ डाउट रह गया हो तो कमेंट करके बता सकते हो, और अधिक जानकारी के लिए टेलीग्राम को फॉलो कर सकते हो।